Uddhav Thackeray ने आज मुंबई में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा है कि शिवसेना के चुनाव चिन्ह और नाम पर चुनाव आयोग को अपना फैसला Supreme Court का फैसला आने के बाद सुनाना चाहिए। Supreme Court शिवसेना के बागी विधायकों की अयोग्यता मामले पर Uddhav Thackeray की याचिका पर सुनवाई कर रहा है। पिछले साल जून में शिवसेना टूट गई थी। शिवसेना के 40 विधायकों को अपने साथ लेकर Eknath Shinde ने अपनी सरकार बना ली थी। Uddhav का तर्क यह है कि बागी विधायकों को Supreme Court के अयोग्य करार देने से पहले अगर चुनाव आयोग उन्हें पार्टी का सिंबल और नाम सौंप देगा तो इससे क्या औचित्य साबित होगा।
असली शिवसेना कौन है? शिवसेना का चुनाव चिन्ह धनुष बाण शिंदे गुट को मिलना चाहिए या ठाकरे गुट को? क्या शिवसेना से बगावत करने वाले विधायकों की सदस्यता रद्द होगी? ऐसे सवालों का जवाब Supreme Court और चुनाव आयोग के फैसले के बाद आएगा। Supreme Court 14 फरवरी से इस मामले पर रोजाना सुनवाई करेगा, जबकि चुनाव आयोग में 31 जनवरी को दोनों गुट अपनी अंतिम दलीलें दे चुके हैं। Eknath Shinde शिवसेना के 56 में से 40 विधायक अपने साथ लेकर चले गए थे, तो विधायक तो शिंदे गुट के साथ ज्यादा है। लेकिन Uddhav Thackeray ने बुधवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा कि बागी विधायकों की संख्या ज्यादा होने से उनका पार्टी पर दावा नहीं बन जाता।
पार्टी दो स्तर पर होती है, एक संसद में होती है, विधिमंडल में होती है और दूसरे रास्ते पे होती है। अब इनका जो कहना है, जो भगोड़े हैं उनका जो कहना है कि हमारे पास ज्यादा विधायक है, हमारे पास ज्यादा सांसद है तो हम ही पार्टी है, ऐसे नहीं हो सकता। अगर ऐसी लोग प्रजातंत्र हमारे देश में चलेगा तो कोई भी दुनिया में, विश्व में नंबर 2 या 3 का जो उद्योगपति है वो सारे लोगों को खरीद कर प्रधानमंत्री बन सकता है, वो मुख्यमंत्री बन सकता है। तो ये कोई राजनीति या प्रजातंत्र की बात नहीं होती है।
पिछले साल शिवसेना के 40 विधायक तोड़कर Eknath Shinde ने बीजेपी से हाथ मिलाकर महाराष्ट्र में सरकार बना ली। इसके बाद ठाकरे गुट ने बागी विधायकों को अयोग्य करार दिए जाने की मांग को लेकर Supreme Court में याचिका दायर की। असली शिवसेना कौन और पार्टी का सिंबल किसे मिले, इस मामले को लेकर चुनाव आयोग सुनवाई कर रहा है। Uddhav ने कहा कि पहले बागी विधायकों को लेकर Supreme Court का फैसला आना चाहिए, क्योंकि अगर चुनाव आयोग फैसला शिंदे गुट के पक्ष में सुनाता है और Supreme Court बाद में उन्हें अयोग्य करार दे देता है तो फिर उन्हें सिंबल देने का क्या मतलब रह जाएगा।
मगर की बात अगर कहे तो समझ लो पल भर के लिए, जिसकी संभावना कम है, कि चुनाव आयोग ने ये जो हमारा सिंबल है उसका फैसला पहले सुनाया। अगर सारी बातें देखें तो हमारी साइड जो है मजबूत है, तो हमारी ओर से होना चाहिए, हमारी अपेक्षा है। लेकिन अगर उनकी ओर से हुआ और कल जाकर ये डिस्क्वालीफाई हो गए तो क्या होगा? डिस्क्वालीफाई होने के बाद वो सिंबल और नाम का क्या करेंगे?
महाराष्ट्र में 2 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने वाला है, जिसके लिए नामांकन हो चुका है। अटकलें लगाई जा रही थी कि चुनाव आयोग इससे पहले शिवसेना के चुनाव चिन्ह मामले पर अपना फैसला सुना सकता है, पर राज्य चुनाव आयोग ने साफ कर दिया कि फैसला इस वजह से जल्द नहीं आने वाला। Uddhav ने शिवसेना के चुनाव चिन्ह को फ्रीज करने के फैसले पर भी सवाल उठाए।
इतनी ही जल्दी उनको थी तो अंधेरे में जो उपचुनाव हो गया, उपचुनाव के बाद 2 महीने हो गए या 3 महीने हो गए, उसमें जल्दबाजी में उनको वो हमारा सिंबल वो फ्रीज कर दिया, नाम फ्रीज कर दिया और इन्होंने तो चुनाव ही नहीं लड़ा। अब भी आज भी जो उपचुनाव होने जा रहे हैं उसमें भी इनका नाम नहीं आ रहा है, तो हमारा नाम और सिंबल फ्रीज क्यों किया गया, ये भी तो सवाल है।
हालांकि Uddhav Thackeray के सभी दावों को शिंदे गुट ने खारिज किया और कहा कि हमारी सरकार अच्छे से काम कर रही है और लोग हमें पसंद कर रहे हैं।
शपथविधी झाली, सरकार म्हणून आम्ही काम करतो आहे, मुख्यमंत्री काम करते आहे आणि आज सरकारवर प्रचंड लोक खुश आहेत. सर्वसामान्य माणसाचे निर्णय माननीय मुख्यमंत्री महोदय घेत आहेत. मुख्यमंत्री महोदय एकनाथजी शिंदे साहेब यांनी सर्वसामान्य माणसासाठी आतापर्यंत जे जे निर्णय घेतलेले आहेत, शेतकरी, शेतमजूर, गोरगरीब माणसं, अजून पहा तुम्ही थोड्या दिवसांनी नक्कीच या जनतेला या सरकारबद्दल प्रचंड प्रचंड प्रेम राहील.
23 जनवरी को Uddhav Thackeray का शिवसेना प्रमुख का कार्यकाल भी पूरा हो चुका है, लेकिन चुनाव आयोग ने ठाकरे गुट को फिर से पार्टी प्रमुख का चुनाव कराने की इजाजत नहीं दी। मुंबई से मुस्तफा शेख के साथ aaj tak ब्यूरो।